मनुष्य अपने जीवन में कई सारी वस्तों का अव्यक्तियों का अनाधर करता है सूचता है इसका तो कोई मूल्य है ही नहीं ये किसी उपयोग का है ही नहीं अब सोचे आप किसी मार्ग पर चल रहे हैं और आपके पाओं में एक काटा चुब ज़ा तब आप जो कुछ भी कर लो तलवार से उस काटे को नहीं निकाल पाओं उसके लिए अवश्यक्ता होगी तो एक सूईगे इसलिए संसार में कोई भी छोटा या बड़ा नहीं होता सबका अपना मूल्य है वैसी बात के जाए यदि जल की यदि जल मैला हो तो उसे हम ग्रहन नहीं कर सकते पी नहीं सकते कि यदि अकस्मात कहीं अगनी प्रज्वलित हो जाए सब कुछ भस्म करने लगे तो यही जल उस अगनी को बुझा भी सकता है सारा खेल है तो दृष्टिकोन का ये सोच का आपकी सोच ये उत्तम होगी तो वही उत्तम सच बनकर सामने आएगा संसार में वस्तो हो या व्यक्ति हो उस में कमियां ढूनना बन कर दीजे और उसका उप्योग क्या है ये ढूनना प्रारम कर दीजे जीवन सरल हो जाएगा और यह मन प्रसन्न हो कर कहेगा राधे राधे